अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले अब मेरा को सर्प्राइज देंगे आज और उसे हमारे हाथ का बनाओगा खाना चलाएंगे ना खुश हो जाएगी अरे पार्थ आपका बाए आए आए ना हमारे साथ गुल गप्पे खाईए बहुत ही लाजवाब गुल गप्पे हैं कि लाओ यह लिजी गुल गप्पे घाई हम गुल गप्पे नहीं हाते हैं क्या बात कर रहे हैं गुल गप्पे कौन मना करता है मतलब अच्छा कहीं हा वो थोड़े बोरिंग टाइप तू नहीं है नहीं रूदर्व वो पार्थ को गोल गपे पसंद नहीं है और पार्थ हेल्थ कॉंशिस है और मॉडल है इसलिए उन्हें ध्यान रखना पड़ता है के वैसे पार्थ है मजब आप बहुत लखी है याप जो मीरा आपकी वाइफ है कहां से मिली आपको यह नहीं मतलब आज के जमाने में ऐसी लड़कां मिलना मुश्किल है आमें तो नहीं लगता ऐसी लड़कां भी बनती होंगी मेरा से मिलके दिल खुश हो जाता है यह जितनी कंभीर है उतनी मस्ती खोर भी है अपने काम में परफेक्ट, कमिटेड और सिंपल तो है इतना अच्छा नीचरेन का और बला की खूबसूरत तो यह है मतलब परफेक्ट बैकेज है तो मैं तो यही कहूँगा कि आपकी तो इन से शादी करके लोट्री लग गई विसे इनकी कोई बहन है मतलब क्यों नहीं मतलब अगर इनकी कोई बहन है तो हम अपनी बात चला लेते हैं भाई मीरा जैसी नहीं होंगी पर इनके आसपास भी होंगी तो भी हमारी दो लाइफ सेट हो जाएगी रूब्रा हमारी बहन है लेके ना आपने बहुत देर कर दी उसकी भी शादी हो चुकी है ओ नो I missed it बट पार्थ फिर भी मैं आप से यह कहूँगा कि आप दुनिया के सबसे लखी इंसान है जो मीरा आपकी वाइफ है कहीं हमारे जैसा कोई ने चुड़ा कर ना ले जाए जिस मजाग कर रहो यार बही अगर हमारी ऐसी बीवी हो ना तो हम तो उसे पलकों पर बिठाक रखे चांद तारे तोड़ कर ले आए उसके लिए मतलब पूरी दुनिया में ना ऐसे एक दिंडोरा पीटते फिरें कि देखो भाई यह हमारी वाइफ है और हम इससे बहुत जादा प्यार करते हैं पूरे शरीर पर उसका नाम लिखवा ले हैं वो कहते हैं ना वो 21 सदी का राज़ा बन जाए हैं एक दम उसके प्यार में हम भी ना पागल है एक दम पता नहीं आपको इस सारी बाते क्यों बता रहे हैं I'm sure Meera आपकी वाइफ ने तो आप उसके लिए इस सब तो करते ही होंगे ना हम ने तुम्हें कभी नहीं मोला कि हम तुम से प्तार करते हैं ना शादी से पहले ना शादी के पाट आप रूद्र हमारे जैसी तुने लेकिन हम से थोड़ी कम आपके लिए हम ढूनने की जरूर कोशिच करेंगे और आप बिलकुल फिक्र मत करिये, आपको भी ऐसी कोई दिवानी मिल जाएगी अच्छा, पार्थ, चलिये, बहुत लेट हो रहे हैं, चलते हैं हम चलते हैं, हरूदर ओके बाई, स्यू तुमारा बाई बाई पार्थ अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और पाए नथ के सारे शानदार एपिसोड़ आगे तुम दूना, आज मेरा बहुत देर कर दी आने में हाँ दादी, वो रहर्सल थोड़ी ज्यादा देर तक चली और फिर उसके बाद हमने यह सब बाते बाद में कर सकते हैं ना, पहले तुम दोनों जाके खाला खालों हाँ, तो तुमना हाद मून दोलो, आज हम तुमें बहुत अच्छे वाला खाना के लाएंगे नहीं नहीं पार्थ, हमें खाना खानी काना बिलकुल मन नहीं है वो हमारा पेट एक दम फूल है इतनी सारे गोलगपपे जो खा लियो थे हमने हम तो अब एक भी कोड खानी पाएंगे तदी, क्या बुलते हैं, थोड़ा आराम कर लेगे ना थक गई होगी मेरा, वो जाके आराम कोल नहीं नहीं पार्थ, हम दिकुल नहीं थके हैं इंसक्त, आप यहां बैठे हैं, हम आपके लिए खाना लगा देते हैं नहीं, मेरा, सुनो, हमें भी भूख नहीं हैं सादा आराम कर ले ले, हम आते हैं तादी, हम आपके लिए दूद लेकर आते हैं रुको मेरा मेरा बटा आज लला ने अपने हाथों से प्यार से तुम्हारे लेक खास खाना बनाया वो तुम्हारे साथ पैटके खाना खाना चाहता था तो वो भी भुका है वो इंतिजार में था कि तुन्हों साथ में बैटके खाना खाएंगी दादी, हम कैसे भूल गए? आज खाना पार्थ ने बनाया है. तुमने मेनाकत टिया तो देखो, कितना उडास हो गया वो? हे काना जी, हमें तो इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था अन्जाने में ही सही लेकिन हूमने पार्थ को इतना हर्ट करदिया अब हम क्या करें दादी हम क्या बता है हमें कुछ सुझ नहीं रहा है भाल लखी है आप कहां से मिली आपको है तो यही का हुआ कि आपकी ठोइड से शादी गरके ना लोट्री लग गई रही हुआ कि आप दुनिया के सबसे लखीया इंसान जो मीरा आपकी वाइड है कही हमारे जैसा को इन्हें चुरा कर न ले चाहिए वो कहते हैं कि उन्हें थोड़ा मुड़ा प्यार नहीं चाहिए उन्हें भी हमारी तरह कोई दीवानी चाहिए अब देखें दीवानी गंगल प्लेपर टीवी से पहले